आज शारते नवरात्री का छटा दिन है नवरात्री के छटे दिन माकात्यानी की पूजा होती है सुभे से ही मंदरों में शर्धालू की भीर उमड़ पड़ी है बड़ी तादाद में शर्धालू माकात्यानी की पूजा अर्चना कर रहे हैं जाता है कि मा कात्यानी की उपासना से अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। जहां भक्त मा की पूज़ा अर्चना कर रहे हैं और मंदिरों को विशेश तोर पर सजाया गया है और जो सजावट है वो देखते ही बन रही है बहुत एक खुबसूरत तरीगे से इन मंदिरों की सजावट की गई है और सुभे से ही पूजा का जो दौर है यहां पर चल रहा ह भक्तों का ताता इन मंदिरों में लगा हुआ है मा की आरती उतारी जा रही है पहली तस्वीर में जंडावालन मंदिर दिली का देखने को मिल रहा है जहां पर मा की भव्या आरती की गई है और दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं चतरपूर मंदिर की ये तस्वीर है ज जो कि मुंबई में हैं और यहां पर भी मा की आर्थी सुबह सवेरे की गई भक्तों का जमावड़ा यहां पर खासा देखने को मिला इस मंदिर में और बहुत ही खूपसुरत तरीके से लाल रंग के फूलों से मा को सजाया यहां पर जा रहा है ते तीन तस्वीरे अलग अलग तीन तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से मा कात्यानी के रूप के आज पूजा अर्चना की जा रही है बातुरुगा के हर रूप की अलग तरीके से पूजा की जाते हैं आज एशार्दिय नवरात्रे का छेता दिन है और आज माकात्यानी को खुश करने के लिए भक्त जो हैं उस उबह से ही मंदिरों में घए हुए हैं और हर संभव कोशिश है मा कात्यानी को खुश करने के लिए उपवास लोगों ने रखे हुए हैं और अपने उपवास में लोग जो है मों मंदिर में जाकर मा के हर रूप की पूजा अर्चना करते हैं मा के हर रूप के दर्शन करते हैं मा के सामने अपने तमाम दलीले रखते हैं, खुशोकर मा इन भक्तों की तमाम कामनाओं को पूरा भी करते है और चलिए मंदिरों में क्या कुछ आज च्छटे दिन खास हो रहा है, इसके जानकारी ले लेते हैं महेंदरगड से हमारी समवादाता करमवीर सिंग हमारे साथ चुड़ गए हैं और दिल्ली से हमारी समवादाता अनुश्का गर्ख हमारे साथ है सबसे पहले बात करते हैं करमवीर से करमवीर महेंदरगड में किस तरीकी से मंदर को सजाय गया है आज मा के छटे रूप के पूजा अर्चना की जारी है क्या खासी तैयारी और भक्तों में कैसे उमंग है जी पिल्कुल देखे बताजू कि जिस परकार से जो है ये साथे नवरात्रे चल रहे हैं को लेतर के बागतों के अंदर काफी उच्छा देखना जा रहा है और माता का जो बंदिर है इस वक्त मैं माता मासर का ये महंदरकट दिले का सबसे बड़ा और सबसे और जहां लगाता है और जैसे जैसे दिन पड़ेगा उसके इसाब से यहां क्योंकि ग्रामीन परिवेश है तो ग्रामीन परिवेश से लोग निकल करके आता है तो जैसे जैसे दिन उपर चटा जाएगा उसी हिसाब से यहां काफी पड़ी संख्या में दिन में इतनी जवर्दस्त बीड़िया रहती है कि यहां पैर टेकने की जगह नहीं मिलती है कि रैदि लाइंग की विवस्ता की अधिन मुद्धि पी बद्रों के बात करें हम यह साजी नहीं में दोनों नहीं में के अंडर के बल्कि आस पास के जितने भी उत्र भारत के पृदे से और नो दिन तक पूरे नो दिन तक इस मंदिर के अंदर इसी परकार का माहूल यहां लगाता रहता है और जो भगते हैं वो अपनी सभी मनोका मराइं जो है मांगने के लिए मां के दर्बार पहुंचते हैं करमवीर अनुष्का से जान लेते हैं अनुष्का माई साथ जुड़े हुए हैं दिल्ली के मंदरों में कैसे सजावट है दिल्ली की कफी सारे ऐसे मंदर हैं जो काफी परसित हैं जहां से दूर दरास से लोग पूजा अर्चरा करने आते हैं बिल्कुल शार्दी नवरात्री का च्छठा दिन है मा कात्याईनी की आज पूजा की जाती और इस वक्त हमारी मौजूद की दिल्ली के प्रसिद कालकाजी मंदर में एक बार मैं आपको तस्वीरे दिखाना चाहूंगी अब देख सकते किस तedel के से सुबे से ही आप भक्तो का ताता लगा हुए हजारों की संकया में भक्त जो है वह यहाँ पहुच रहा है माता के दर्शन करने के लिए आपको तस्वीरें में ही दिखाई दी सकता है कि किसतरीके से पूरी मंदिर में भक्तों कीलाइन वो लगी नवनीता कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है मैं हर नवरात्री आती हूँ नौ दिन आती हूँ और शर्ष्टी के बाद जादा भीड़ो जाती है लेकि नगर होना चाहे तो आती होई जाए मनाक्षी बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है बहुत सारी है माता नानी को पता है उनको हमारे दिली चाह सब कुछ पता है अच्छा लगातार यहाँ पर सभी भक्त पहुंच रहे है माता के जैकारी जो है वो किये जा रहे है तरह जगे जगे पर यहाँ पर सेवादारू की तैनाती की गई है ताकि किसी भक्त को कोई भी परशानी का सामना ना करना पड़े क्योंकि भीड बहुत जगे जगे पर पुलीस की तैनाती की गई है साथी साथ मैं आपको बताना चाहूंगी कि छटा दिन है कालकाजी दिली के सबसे बशुहूर और सबसे पुराने मंदिरों में से एक है और हर नवरात्रे में जो है हम देख सकते कि इसी तरी की जो भीड ह है वो यहां देखने को मिल रहे है आम दिनों में भी यहां पर कुछ ऐसी भीड दिखती है पर क्यूंकि शार्दी नवरात्री चल रहे है और आज 6 दिन है तो हम देख सकते किस तरी के से लोग अपने घरों से बाहर निकल कर मंदर परिसर में पहुंच रहे है और लगातार ह यहां पर माता के दर्शन करने के लिए और बेख सकते हैं माता की भव्य सजावट की गई है और लगातार 24 गंटे यह मंदर खुला रहने वाला है 24 घंटे लगातार भक्त जो है वो यहां आकर माता के दर्शन कर सकते हैं सिर्फ आरती के समय में मंदिर का जो द्वार है वो बंद किया जाता है बाकी पूरे समय आप देख सकते हैं यहां पर भक्तों के दर्शन के लिए माता रानी का जो द्वार है वो खुला रखा गया है लगातार लोग जो है वो पहुंचते वे नज़र आ रहे है सिक्योरिटी तिनाद की गई है लोगों के आवाजाही में किसी भी तरीके का प्रॉब्लम ना हो उसको ध्यान में रखते वे पूरी जो व्यवस्ताए है वो चाक चौबंद की गई है हमारे दर्शकों को आज मातारानी के लाइफ दर्शन कराए है मंदिर से और भीड यहां पर देखने को मिल रही है इतनी लंबी कतार में लगने के बाद भी भक्तों के चहरे की जो चमक है जो खुशी है वो मातारानी के दर्शन करने के लिए महस देखते ही बन रही है और काफी भीड आज जो है इस समय देखने को मिल रही है छटे दिन पर भीड काफी है किस तरीके से मा का शिंगार किया गया है किस खास तरीके से आज छटे रूप की पूजा अर्चना मा की की जा रही है प्रशाद है वो लेकर यहा पर पहुँच रहे हैं वो देखने को मिल रहा है, मैं अपने क्यावर पउसल से कहूंगी, ज़र आपको पैन करके दिखाएं तस्वीरे, देख सकते हैं किस तरीके से? लगातार यहाँ पर भक्तों की जो भीड़ है, वो देखने को मिल रहा है, लाइन लगाकर लोग आ रहे हैं, और यह लाइन सर्फ यहां से ही शुरूड ही ओरी है अब रिष। जो प्रवेश दोआ है वही से इतनी लंबी लाइन शुरू हो जा रही है और लगतार लोग जो है वो ही हाँ पहुने वे नज़र आ रहे हैं और सीधा माता की जो दर्शन है करने के लिए कहीं सब पर निवाजन करने के लिए अपने अपने तरफ से जो है जो है जो आपको पेले रंके कपड़ों में सजाया गया है और साथ ही साथ चपन भोग जो है वो भी चढ़ाए गया है कि भखतों की कितनी भीड़ है और क्या सजावत इस मंदिर में और उस तमें ये सामने तो लाइने हैं दूर तक आप देखोगे तो ये पूरी लाइने बरी होती हैं अभी सुबै का समझे सब्सक्राइब कर लेख की वज़े से फोड़ा सा यहां लोग जो है अपने घरों से निकल के नहीं आई लेकिन अभी लोग कहुत रहे हैं और जो तै यहां पुक्ता तैयारिया की जाती है चीके करमवीर और चलिए दिली से हमारे संवधाता दीपक भी हमारे साथ चोड़ गये हैं दीपक किस मंदर में इस वक्त आप मौझोद हैं और क्या खासे तैयारिया मंदरों की की गई है कैसा सहलाब आज मंदरों में देखने को मिल र आत्रों का सब्सक्तीे हैं लगाते हैं ओसे तो करने हैं मंदरों में आफ कीती में क्युक्त बेसे हैं शुक्र आनुषका आपका इंतरबाम जरान कारियों के लिए दिपक आपका धी शुक्रिया घर पैथे